नमस्कार, मैं आचार्य डॉक्टर अमृत गुरुवेंद्र योग एवं वैकल्पिक चिकित्सा चैनल में आप सबका स्वागत अभिनंदन करता हूँ। योग जैसे अद्भुत जो विद्या है, उस विद्या के प्रचार प्रसार और ज्ञान की धारा को प्रवाहित करने के लिए मैंने सोचा, विचार किया और विचार करके इस चिंतन की धारा को प्रवाहित करने का निश्चय किया। मैं अपने आप को गौरवान्वित अनुभव कर रहा हूँ आपके समक्ष जो कुछ भी दे पाने में सक्षम हो रहा हूँ। एक लंबे अरसे से योग के क्षेत्र में कार्य करने के पश्चात जो अनुभव प्राप्त हुआ, उस अनुभव को बांटने के लिए मैं आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। इससे पूर्व कुछ बात कहूँ, मैं योग के उन ऋषियों को नमन करना चाहूँगा जिन्होंने इस योग के अद्भुत विद्या को विश्व संसार धराधाम में प्रकाशित किया और जिन्होंने इसे पुष्पित और पल्लवित किया। उस महर्षि पतंजलि को मैं हाथ जोड़कर नमन करता हूँ। ॐ योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरेण तु वैद्यकेन योपाकरोत्तं प्रवरं मुनीनां पतंजलि प्राञ्जलिरानतोऽस्मि, पतंजलि प्राञ्जलिरानतोऽस्मि। नमन करता हूँ उस महर्षि पतंजलि को जिनके अनेक रूप हैं, जिन्हें व्याकरण शास्त्र पाणिनि के रूप में, आयुर्वेद चरक के रूप में और योग शास्त्र महर्षि पतंजलि के रूप में जिन्हें व्याख्यायित किया, मैं उसे सत सत नमन वंदन करता हूँ। मित्रों, योग श्रृंखला के इस कड़ी में योग की जो धारा अमृत धारा है, उस धारा को प्रवाहित करने के लिए आज आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। ये उपस्थिति योग की धारा को जन जन तक पहुँचाने के लिए और जन जन तक पहुँचाने के लिए एक प्रयास है और इस कड़ी में आप हम सब एक मील का पत्थर साबित होंगे, ऐसा आशा और विश्वास है। आज मैं आपके समक्ष योग क्या है, योग की उत्पत्ति, योग की व्युत्पत्ति किस रूप में हुई है, इसके बारे में मैं चर्चा करने वाला हूँ। आइए हम जानते हैं कि योग क्या है, कैसे उत्पन्न हुए, कहाँ से उत्पन्न हुआ है, इस सब के बारे में चर्चा करते हैं। योग प्राचीन ऋषि मुनियों द्वारा अन्वेषित प्राच्य विद्या है।
जो हमारे प्राचीन ऋषि संत महात्मा जितने भी हुए, उन्होंने विभिन्न दर्शन शास्त्रों और दर्शन शास्त्र के साथ साथ जीवन में साधना पद्धति को अपनाकर जिन्होंने योग को जिया और जी करके उसकी जो सार था उस सार को समाज सामने रखा है। यह भारतवर्ष की एक प्राचीनतम विद्या है योग, क्योंकि भारत जब कभी भी सोने की चिड़िया या जगतगुरु रहा हो रहा होगा, तब कहीं ना कहीं उसके आधार, उसके मूल में योग ही एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में रहा होगा, क्योंकि योग समग्र संसार को ज्ञान विज्ञान की अजस्र धारा प्रवाहित करने की सामर्थ्य और क्षमता रखती है। योग भारतीय जीवन पद्धति का एक महत्वपूर्ण अंग है। भारत में लोग जो जीते हैं, जो जीने के उनके तौर तरीके हैं, वे सारे योगमय हैं। यहाँ पे योग को अलग से बताने की आवश्यकता नहीं है। हमारे सुबह से लेकर शाम तक के जितने भी दिनचर्या है, रात्रिचर्या है, वे सारे सारे कहीं ना कहीं वो योगमय हैं। तो योग तो जीवन के साथ समाहित है, जीवन के अंदर समाहित है। तो जीवन के जो अंदर है, लेकिन उसके वास्तविक स्वरूप क्या हो सकता है, किस रूप में हो सकता है, उसे हमें एक वैज्ञानिक तकनीक से समझने की आवश्यकता है। योग एक गुह्य विद्या है, इसे रहस्य विद्या के रूप में जाना गया है। रहस्य विद्या इसलिए है कि ये गुरुगम्य है और गुरुगम्य ज्ञान होने के वजह से इसको रहस्य के रूप में हमारे ऋषियों ने रखा है। लेकिन कुछ पक्ष ऐसा है जो जन सामान्य भी इसको जी सकता है और अपने सामान्य जीवन क्रम को अपना करके उसमें आगे बढ़ सकता है। इसका आधार कठोर तपश्चर्या है, साधना पद्धति है, जीवन पद्धति है। जीवन को जितने साधना में, जितने कठिनाइयों में व्यक्ति कसता है, उतना ही जीवन में योग की धाराएं प्रवाहित होती है, पुष्पित और पल्लवित होती है। इस विद्या के आधार पर ऋषि मुनियों ने प्रकृति के सूक्ष्म तत्वों के तत्वों के रहस्यात्मक ज्ञान को प्राप्त किया था, प्रकृति के रहस्य की जानकारी प्राप्त की थी। ये प्रकृति के ऐसे कई अनगिनत रहस्य हैं जिस रहस्य को आज विज्ञान सुलझा नहीं पाए हैं, किंतु हमारे प्राचीन ऋषियों, ऋषि मुनि संत महात्मा उसके रहस्य से सभी लोग भिज्ञ थे। योग विद्या केवल प्राकृतिक शक्तियों का वैज्ञानिक समीक्षा ही नहीं करती या उस समीक्षा तक ही सीमित नहीं है, अपितु इसका उद्देश्य आत्मा, परमात्मा और ब्रह्म का स्वरूप प्राप्त करके मोक्ष, जीवन मरण के बंधन से मुक्त होना और आत्मिक साक्षात्कार करना है। क्योंकि योग का अंतिम लक्ष्य है कैवल्य, मुक्ति और मोक्ष को प्राप्त करना है। योग साधना के द्वारा मनुष्य आत्मा में निहित अनंत शक्तियों, रिद्धि सिद्धियों तथा विभूतियों को प्राप्त कर सकता है, जिसमें वह अपना नहीं साथ साथ सभी का कल्याण कर सकता है। अपने साथ साथ विश्व के कल्याण, ये तो योग के मूल में समाहित है।
योग विद्या शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक, इन तीनों प्रकार के और सामाजिक, ये चारों प्रकार की जो स्वास्थ्य लाभ है वे केवल हमें योग के द्वारा ही प्राप्त होती है। अगर इसकी व्युत्पत्ति देखा जाए, विशेष तौर मित्रों मैं आपके सामने आज, आज युज धातु, जो योग की व्युत्पत्ति हुई है जो युज धातु से है। संस्कृत पाणिनि संस्कृत व्याकरण के अनुसार जो युज धातु है, जो योग की उत्पत्ति हुई है, उसके तीन धातु रूप है, रुदादिगण, दिवादिगण और चुरादिगण। युजिर योगे, युज संयमने और युज समाधौ। पहला जो रुधादिगण है जिसका अर्थ होता है युजिर योगे, जिसमें जिसकी व्युत्पत्ति के आधार पे कहा गया है युजिर योगे। युजिर योगे का मतलब हो गया है कि संयोग, मेल या एकत्व। किसका संयोग, किसका मेल और किसका एकत्व, इसके बारे में हमें चर्चा करना पड़ेगा। यहाँ पे मिलाना है, जोड़ना है, इसके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। दूसरा अर्थ है चुरादिगण से है, जिसका जिसे मीनिंग होता है युज संयमने। युज संयमन मतलब संयमित करना, नियंत्रित करना, कंट्रोल करना। किसको? मन को। और नंबर तीसरा है दिवादिगण, इसमें कहा है युज समाधव, समाधि को योग कहा गया है। महर्षि व्यास ने कहा गया है समा योग समाधव, योग को समाधि के रूप में अभिव्यक्त किया गया है। अब क्रमशः इसके बारे में चर्चा करते हैं। प्रथम है युजिर योगे। युजिर योगे का अर्थ होता है मिलाना, जोड़ना, दो वस्तुओं या दो तत्वों को मिलाना, उसका मिलन को योग कहा गया है। तो दो वस्तु जैसे two plus two is equal to four, तो ये दो और दो को मिला के जो चार होने वाली प्रक्रिया, ये भी योग है, जो दो वस्तुओं या दो तत्वों को मिला देते हैं। जैसे कुछ लोग कहते हैं, हमारे पुराणों में कहा गया है आत्मा और परमात्मा का मिलन। अब मित्रों यहाँ प्रश्न हमारा है, क्या आत्मा और परमात्मा दोनों अलग-अलग है क्या? दोनों में भिन्नता है क्या? ईश्वर अंश जीव अविनाशी है, ऐसे तुलसीदास जी ने कहा है। मतलब ईश्वर का अंश यदि जीव है तो दोनों में भिन्नता किस प्रकार से, कैसी भिन्नता? ये औपाधिक है, केवल उपाधि के रूप में है, ऐसी कुछ भी नहीं है। अगर इसको समझना चाहते हैं तो एक उदाहरण से समझ सकते हैं। एक को कहते हैं घटाकाश और दूसरे कहते हैं महाकाश। घटाकाश का मतलब होता है घड़े के अंदर का आकाश। जो मिट्टी के घड़ा होता है, मिट्टी के घड़े के अंदर का जो आकाश होता है उसे कहते हैं हम लोग घटाकाश।
और उस घड़े के बाहर का जो आकाश है उसे हम कहते हैं महाकाश। मित्रों, घड़े के अंदर के आकाश में और बाहर के आकाश में दोनों में क्या भिन्नता है? अगर कुछ भिन्नता है तो केवल और केवल दोनों को अलग करने वाला कोई तत्व है, वो है घट, घड़ा, वो मिट्टी का घड़ा। अगर मिट्टी के घड़े को तोड़ दिया जाए तो निश्चित तौर से अंदर का जो आकाश है, घट के अंदर का आकाश है जिसको हमने नाम दिया है, और दूसरा है बाहर का आकाश जिसको हमने महाकाश कहा है, दोनों एक ही है। वैसे ही, ठीक वैसा ही ये हमारा जो शरीर है और शरीर के अंदर जो आत्मा रूप में एक शक्ति विद्यमान है वे, और एक परमात्मा जिसे हम लोग कहते हैं जो इस ब्रह्मांड में है, वे दोनों में कोई अंतर नहीं है। अगर कोई अगर आत्मा और परमात्मा को अलग करने वाला है तो हमारा ये स्थूल शरीर है। इस स्थूल शरीर को हम से स्थूल शरीर और जो हमारा जो स्थूल शरीर का मतलब है हमारा ये प्रकृति, और जो हम आत्मा कहते हैं परमात्मा का जो अंश है वे हमारे अंदर है। दोनों के बीच में अगर भिन्नता है, ये पुरुष और प्रकृति का है। प्रकृति मतलब शरीर और पुरुष मीन्स होता है हमारी आत्मा। दोनों में यदि कोई भिन्नता पैदा करता है तो हमारा यह प्रकृति है। इस शरीर से यदि परे चले जाएं तो कहीं हमें इस आत्मा में उस परमात्मा में कोई भिन्नता नहीं होगी। तो मित्रों, इन दोनों में जो अभिन्नता होती है, महर्षि कपिल ने कहा है, पुम प्रकृतिर पुरुष प्रकृति संयोग वियोग वियोग इत्यभिधीयते। पुरुष और प्रकृति के संयोग का वियोग हो जाना को ही योग कहा गया है। अर्थात दोनों के प्रकृति और पुरुष दोनों के भिन्नता का स्पष्ट ज्ञान हो जाना, इसी को तो आत्मज्ञान कहा गया है। तब कहीं जाकर के योग हो पाता है। दूसरा है युजिर, युज संयमन। युज संयमन नियंत्रित करना, कंट्रोल में करना, वश में करना। तो वश में किसे करें? मन को, इंद्रियों को वश में करें। जो एकादश इंद्रिय बात कही गई है, पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय और एक मन, इसको वश में रखना, ये वश में करना, कंट्रोल में करना, नियंत्रण करना, यही तो संयम है। चंचलम ही मनः कृष्णा प्रमाथि बलवदृढ़म। कहते हैं हे कृष्ण, मन तो बड़ा चंचल है, इसे कैसे वश में किया जा सकता है? भगवान कृष्ण कहते हैं असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रह चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते। ऐसे छठे अध्याय के चौंतीस और पैंतीस नंबर श्लोक में बात कही गई है। अर्थात अभ्यास और वैराग्य के माध्यम से हम अपने मन की चंचलता को निरुद्ध कर सकते हैं।
हठ योग प्रदीपिका में कहा गया है, चले वाते चले चित्तम निश्चले निश्चलम भवेत्। ये चंचलता मन की अवरुद्ध हो जाए हमारे सांसों के माध्यम से तो कहीं वहाँ पे योग निश्चित रूप से घटित होता है। तीसरा अर्थ मीनिंग जो दिया गया है युज समाधौ। युज समाधौ अर्थात समाधि में प्रयुक्त हुआ है। समाधि का अर्थ मीनिंग क्या होता है मित्रों? शम और धी। सम मतलब होता है सम्यक, ठीक ठीक, एक्चुअल, और धी मतलब होता है बुद्धि। धियो यो नः प्रचोदयात्, गायत्री मंत्र में आप हम सब प्रयुक्त करते हैं। धी मतलब बुद्धि, मतलब मनुष्य की बुद्धि ठीक ठीक एक्चुअल सम्यक हो जाए। किसके सम्यक हो जाए? जो जिसका अंश है, जीव अंश है उस परमात्मा का। तो ठीक ठीक एक्चुअल नॉलेज जब व्यक्ति के जीवन में होने लग जाए तो उसे समाधि का बात कही गई है। महर्षि पतंजलि ने कहा है, तदेवार्थ मात्र निर्भाषम स्वरूप शून्यमेव समाधि। तदेवार्थ, जब केवल अर्थ ही भाषित हो, तदेवार्थ मात्र निर्भाषम, केवल और केवल निर्भाषित हो परमात्मा, हमारा लक्ष्य, हमारा इष्ट, तदेवार्थ, केवल उसका अर्थ, वो वास्तविक स्थूल शरीर नहीं, केवल अर्थ भाषित हो, तदेवार्थ मात्र निर्भाषम स्वरूप शून्यमेव समाधि, और हम अपने स्वरूप में शून्य हो जाएं तो उसे ही समाधि कहा गया है। समाधि मतलब शून्य हो जाना, अपने अस्तित्व को खो देना। जैसे नमक पानी में मिलता है तो वो समाधि की अवस्था है, क्योंकि उसमें एक को मिलना पड़ता है, एक को गलना पड़ता है, तो एक में गलने वाली जो प्रक्रिया है वही समाधि है। अद्भुत रहस्य जो महर्षि पाणिनि ने, जो पाणिनि व्याकरण में युज की व्याख्या की है, ये योग में हम सबको समझने योग्य है। संस्कृत अगर व्याकरण के दृष्टिकोण से देखा जाए, संस्कृत व्याकरण में व्युत्पत्ति के तीन और मीनिंग दिया गया है। पहला है युज्यते एतद इति योगः। युज्यते एतद इति योगः, इसका अर्थ होता है ये कर्म कारक योग है। इसमें कहा गया है चित्त की यह वह वह अवस्था जब चित्त की समस्त वृत्तियों में एकाग्रता आ जाती है। चित्त की पांच जो अवस्थाएं हैं, मूढ़, क्षिप्त, विक्षिप्त, निरुद्ध और एकाग्र, ये पांच अवस्थाएं हैं। इन पांचों अवस्थाओं में मनुष्य का जीवन क्रमशः अग्रसारित होती है, बढ़ती रहती है। लेकिन अंतिम जो अवस्था है जिसे हम लोग कहते हैं एकाग्रता, यही योग की स्थिति है, जिसे हम लोग एकाग्र अवस्था कहते हैं, जहां हमारी वृत्तियां चंचल नहीं, चंचलता, जहां वृत्तियों की चंचलता समाप्त हो जाती है। दूसरी है युज्यते अनेन इति योगा।
इसको करण कारक कहा गया है। करण कारक कहने का मतलब है योग शब्द का जो अर्थ है वह साधन है जिसमें समस्त चित्त वृत्तियों में एकाग्रता लाई जाती है। जब योग जो ये जो है साधनात्मक अर्थ में है, लाई जाती है मतलब लाने के लिए कुछ किया जाता है, और जो करने की प्रक्रिया उसके लिए अलग-अलग साधन पद्धति है, कर्म, ज्ञान, भक्ति, मंत्र, इसके साथ जुड़ जाता है तो होता है कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, मंत्र योग, लय योग। तो करण कारक किसी के साथ जुड़ करके बनता है, और इस योग को प्राप्त करने के लिए अलग-अलग मार्ग का अवलंबन किया जाता है, जो कर्म के प्रति एकाग्रता जिनकी होती है। भगवान कृष्ण गीता में कहा योग कर्मसु कौशलम समत्तम योग उच्यते। इसकी व्याख्या कभी मैं अगले वीडियो में करना चाहूँगा, जो अगले और कड़ी में वीडियो जो आने वाली है उसमें इसकी विस्तृत व्याख्या होगी। किंतु यहाँ पे जो कर्म करण कारक जो बात कही है, ज्ञान योग, कर्म योग, मंत्र योग, लय योग, भक्ति योग, अलग-अलग योग की धाराएं हैं। इन धाराओं के माध्यम से भी व्यक्ति योग को प्राप्त कर सकता है। ऐसा नहीं कि योग की एक ही धारा है कि अष्टांग योग करें या हठ योग करें तभी हम जीवन के अंतिम मोक्ष, मोक्ष या कैवल्य को प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, ऐसी कोई बात नहीं है। योग की अनेक धाराएं हैं। व्यक्ति किसी भी धारा से जाकर उस अंतिम लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है, जीवन के अंतिम सूत्र को प्राप्त कर सकता है, जहां हमारे ऋषि संत महात्मा पहुंचे थे। नंबर तीसरा जो है युज्यते तस्मिन इति Yoga. युज्यते तस्मिन इति Yoga, यहाँ पे चित्त की वृत्तियों की एकाग्रता उत्पन्न की जाती है। चित्त की वृत्तियों में एकाग्रता, यहाँ पे मित्रों बार बार चित्त वर्ड यूज हो रहा है। व्हाट इज द चित्त क्या है? चित्त की भी चर्चा हम कभी विस्तार से करेंगे, लेकिन चित्त को कर्माशय कहा गया। हमारा जहाँ कर्म संस्कार सन्निहित होती है, जिसके द्वारा हमारा जन्म जन्मांतरों के सारे जो आवागमन के जो मार्ग प्रशस्त होता है, उसका कोई आधार है, कारण है, वो हमारा चित्त के संस्कार है। कहते हैं चित्त की जो वृत्तियां जितनी है उसकी वृत्तियों में एकाग्रता स्थापित करना। महर्षि पतंजलि ने कहा है योग चित्त वृत्ति, चित्त की वृत्तियों का निरोध कर देना, ये योग है। तो चित्त की वृत्तियों में जब निरोध होती है, एकाग्रता स्थिर हो जाती है, तो कहते हैं तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम, फिर दृष्टा अपने स्वरूप में हमारे अंदर भासित होता है। जैसे एक स्वच्छ आईना में जब आप सामने खड़े हो जाते हैं तो पूरा आपका स्वरूप प्रतिभासित होती है। स्थिर जल में जैसे आप अपने मुखमंडल को निहारते हैं तो बिल्कुल वैसा ही दिखाई पड़ता है। तो ये कह रहा है तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम, तो यह वही अवस्था है जहाँ परमात्मा अपने वास्तविक स्वरूप में प्रतिभासित होती दिखाई पड़ती है।
मित्रों, अद्भुत ज्ञान है योग का और योग की इस व्युत्पत्ति का भी रहस्य अद्भुत है। आशा है कि आप लोग अच्छा लगा होगा, ज्ञान आप आत्मसात किए होंगे। निश्चित तौर से ये विज्ञान योग की धारा समाज के लिए, राष्ट्र के लिए और देव संस्कृति के ये संवाहक जो देश विदेश में भ्रमण कर रहे हैं उनके लिए एक पथ के पथिक के रूप में, एक पथ प्रदर्शक के रूप में साबित होगा, ऐसा आशा करता हूँ। इसी के साथ साथ नमस्कार।